पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टर अमरिंदर सिंग के ग्रीन अगर पटियाला में एक दलित महिला के साथ हुए गैंग रेप के मामले में पंजाब पुलीस की कार्जुगारी पर सवाल खड़े कर दिये हैं हाला कि पुलिस ने महिला के पती की शिकायत के अदार पर छे लोगों के खिलाफ मामला दर्च कर लिया है महिला के पती ने पुलिस पर आरोप लगाया है कि वह जान बूच कर मामले की चानबीन में देरी कर रही है क्योंकि गैंग रेप के सभी आरोपी राजनितिक तोर पर प्रभावशाली है महिला के परीजनों का आरोप है कि आरोपी खुले घूम रहे हैं पुलिस उनको जान बूच कर के रिफ्तार नहीं कर रही है यह हमामला बीते शुकरवार का है 36 वर्षे दलित महिला घर पर अकेली थी महिला का पती दुबई में रहता है और हाल ही अपने गाउं लोटा था वारदात के दिन वह घर पर नहीं था पुलिस को दी गई शिकायत के मुताबिक महिला को पहले घर से अगवा किया गया उससे मारा पिटा गया इसके बाद में एक आटे की मील में कथित तौर पर 6 आरोपियों ने बारी-बारी से उसका बलतकार किया पुलित महिला को अस्पताल में भरती कराया गया है गेंग रेप के आरोपी पिडित महिला के गाउं में ही रहते हैं उन पर संभू पुलिश, स्टेशन में रेप और सस्टी एक्ट के तहत केस दर्ज है आरोपियों के खिलाब जातिय तिप्णिया करने का आरोप भी लगाया गया है F.I.R. में कहा गया है कि आरोपियों की उम्र 20-30 वर्ष के बीच है उन्होंने महिला के घर में जबरन गुसकर हत्यारों के बल पर उसका परंड किया पुलिस के मताभिक सभी आरोपियों की पहचान की जा चुकी है पुलिस का कहना है कि फिल Хाल सभी आरोपि फरार है अभी तक किसी ब आरोपि को गिरिफतान नहीं किया गया है सोमवार को दलित संगठनों के पंजाब बंद आहवान के चलते महिला का मेडिकल नहीं करवाया जासका पुलिस महिला की मेडिकल रिपोर्ट के आधार पर आगे की कारवाई की योजना में है